आज हम देखेंगे Excel के कुछ basic calculations, जिसमें से पहला है multiplication, मेरे पस यहाँ पर दूर चीज दीवी है, price है और product sold है, तो मैं इसका multiply करूंगा तो मुझे sale मिल जाएगा, तो इसका multiplication कैसे करेंगे, आपको अपनी keyboard से करना है is equal to, फिर Excel को select करना है price वाले, और star press करेंगे जिससे multiply होग और दूसरा sale हम select करेंगे product sold वाला, और simply enterprise कर देंगे, इससे हम नीचे drag कर लेते हैं, तो इस तरह आप Excel में दो चीजों का multiplication कर सकते हैं, दूसरे calculation में है division, तो division के लिए, यहाँ पर मेरे पास sale दिये हुआ है, product sold की quantity दीवी है, और मुझे price लाना है, तो इसके लिए sale को product sold से divide करना पड़ेगा, तभी मुझे price मिलेगा, तो division करने के लिए, आपको अपने keyboard से press करना है, is equal to, sale वाला sell select करेंगे, फिर slash तबाएंगे, और फिर product sold की quantity select कर देंगे, और फिर enterprise करेंगे, इसे भी हम नीचे drag कर लेते हैं, अभी next देखते हैं, next है addition, कोई भी दो amount का addition करने के ल amount को आपको select करना है, जिसे यहाँ पर office expense है, तो मैंने उसको select किया, फिर अपने keyboard से press करेंगे, प्लस, fish stationer expenses वाला sell है, तो मैंने उसे select किया, and then enterprise किया, इसे हम नीचे drag कर लेते हैं, तो इस तरह आप Excel में addition कर सकते हैं, अगर आपको ऐसा चाहिए कि यह जो total है, उस सब का sum यह total को ले लेगा, उसके बाद हम enter करेंगे, तो देखिए जो यह total था, उस सब का sum यहाँ पर नीचे आ गया है, अभी हम देखेंगे कि subtraction का use हम कैसे करें, यहाँ पर sales दिया हुआ है, sales return है, मुझे net sales लाना है, तो इसके लिए आपको करना है is equal to, sales select करेंगे, fill minus का symbol, और sales return select कर और enterprise कर देंगे, तो यह हमारा net sales आ गया है, तो दूस्तों यह थे कुछ बहुत ही basic calculation in Excel, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और share करना अपने friends के साथ, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, तब ते के लिए, गुडबाए